Hello and welcome to Pathfinder. तो दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है and a very warm good morning to all of you. तो दोस्तों आज की जो क्लास है वो होने वाली है मैनग्रोव्स। तो मैनग्रोव्स के बारे में सब कुछ जानेंगे, इंडिया में कहाँ पे ये भी आपको जानना है। तो छोटी सी क्लास होगी, बहुत ही पावर पैक्ड क्लास रखेंगे और कल हम करेंगे कोरल रीफ और इसके साथ हम पोल्यूशन टॉपिक पर मूव करेंगे। उससे पहले बहुत सारे previous year questions environment ecology core, ecology core से जितने भी सवाल आए हैं वो भी हमें डिस्कस करना है, क्योंकि कोरल वाली क्लास थोड़ी लंबी होगी तो मैं एक स्पेशल डेडिकेटेड क्लास डाल दूंगा क्वेश्चन एंड आंसर की, क्विज की, तो वो भी आप हमारे साथ जुड़िएगा। एंड उसके साथ Ecology पार्ट से आप निश्चिंत हो जाएंगे। फिर हम पोल्यूशन करेंगे, फिर बायोडाइवर्सिटी करेंगे एंड फाइनली क्लाइमेट चेंज करेंगे। तो इसी बीच कुछ सवाल भी आ रहे हैं। तो एक सवाल पूछा है अमन ने, तो अमन पूछ रहे हैं सर और कोई सोर्सेज देखनी है? देखिए तो Environment स्टेटिक में मैं आपको कह सकता हूँ आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाएंगे, आपको और कोई सा भी कोर्स नहीं देखना, कुछ नहीं देखना, कोई बुक नहीं देखनी। स्टैटिक पार्ट में इतना ही मोर देन एनफ है, मोर देन सफिशिएंट है। जो PDF आपको मैं दे रहा हूँ ये मोर देन सफिशिएंट है। ये PDF पढ़िए एंड क्लासेस अटेंड कीजिए, चीज़ें समझिए। Ecology समझने वाली चीज़ है, अगर नहीं समझेंगे तो रटने में दिक्कत हो जाती है। एक मिनट दीजिएगा, एड एज यूजुअल आ जाते हैं तो थोड़ी दिक्कत है, कोई बात नहीं, एक मिनट। तो Ecology देखिए समझना बहुत ज़रूरी है, तो उसको समझने पे फोकस कीजिए एंड हो सके तो समझिए एंड PDF बार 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 रिवाइज कीजिए, और कुछ नहीं चाहिए। स्टैटिक इतना ही है। करंट के लिए अब सवाल उठता है सर करंट आप कहाँ से करवाओगे, तो करंट जल्दी हम लेके आएंगे। अनिरुद्ध सर भी एक करंट का क्रैश कोर्स कराएंगे, तो उसमें भी आपकी करंट Environment कवर होगी। तो याद रखिएगा Environment में स्टैटिक करंट मिक्स दोनों से क्वेश्चंस आते हैं, तो करंट जानना भी उतना ही ज़रूरी है। तो अनिरुद्ध सर करवाएंगे करंट की क्रैश कोर्स आएगी, उसको ज़रूर देखिएगा। एक prelims 2021 specific crash course Environment की कुछ मैं भी लेके आऊँगा। तो इन सबसे हम अलग अलग सोर्सेज से करंट कवर करके आपको दे देंगे। तो ये दो जो PDF आपकी बनेगी ये आपको बिल्कुल एग्जाम रेडी बना देगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके साथ आज की क्लास। तो दोस्तों अगर आप देखें तो Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग platform है। यहाँ पर आप देखें तो हमारे साथ इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में 5 बार मेंस दिया है, इंटरव्यू दिया है। इसके सिवा अब तक थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को अक्रॉस इंडिया मैंने मेंटर भी किया है। तो ये मेरी Unacademy की प्रोफाइल है, यहाँ पर आप मुझे ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करेंगे तो आपको मेरे द्वारा बनाया गया ढेर सारे स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। डेली 9:30 PM वीकडे, डेली नहीं हर वीकडे पे 9:30 PM पे क्विज भी होती है। 50 क्वेश्चन इन 90 मिनट्स, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल, तो वो भी आप आके ज़रूर अटेंड कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, मुझे यहाँ पर फॉलो करना होगा।
इसके सिवा दोस्तों जो भी PDF है आपको Telegram Channel पे मिल ही जाती है, तो I am pretty sure आप लोग डाउनलोड भी कर रहे हैं। इसके सिवा दोस्तों एक अच्छी न्यूज़ ये है कि जो मेगा Subscription ऑफर है ये एक्सटेंड हो गई है 28 अप्रैल तक। तो 28 ऑफ अप्रैल तक आप लोगों को, अगर आप 1 ईयर की भी प्लस Subscription लेते हैं तो आप लोगों को जो Subscription है वो 31 जुलाई तक मिलेगी, यानी एक्सटेंडेड मिलेगी। तो इसलिए UPSC CSE mega Subscription extend हो गई है, तो जब भी आए यूज द कोड KC10। इसके सिवा दोस्तों आपको बता दूं Unacademy में 16,000 से ज़्यादा कोर्सेज हैं। ये प्लस और आइकनिक दो प्रकार के वेरिएंट्स में अवेलेबल हैं। आइकनिक में आपको एक मेंटर भी असाइन होते हैं और साथ साथ टेस्ट एनालिसिस, मेंस की आंसर राइटिंग भी होती है। प्लस में आपको मेंटर असाइन नहीं होते, पर KC10 code use करने पे मैं आपका मेंटर भी बनता हूं अगर आप एक साल या उससे अधिक का प्लस Subscription लेते हैं तो। तो जो दोस्तों प्लस Subscription है उसकी कॉस्ट है दो साल की चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये on using the code KC10। वहीं आइकनिक अगर आप देखें तो इसकी दो साल की कॉस्ट है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये on using the code KC10। इसके सिवा दोस्तों Unacademy the last mile program है, फ्री है सारे इंटरव्यू एस्पिरेंट्स के लिए। इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार पैनल है इसके साथ हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं, तो इसमें ज़रूर आप जाएं, जाके एलिजिबल हैं अगर आप इस बार फ्री ऑफ कॉस्ट हम इंटरव्यू प्रोग्राम भी लेके आ रहे हैं। तो दोस्तों free test series Unacademy Pathfinder Impulse और राइज भी हो रही है, तो इसमें जरूर एनरोल करें यूजिंग द कोड KC10। नए नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, आप देख सकते हैं एक साल के बैच, दो साल के बैच, तीन महीने के prelim specific batch, NCERT batches, तो ये सारे बैचेज हैं, तो इसमें ज़रूर पार्ट बने, इसका ज्वाइन करें, इसको ज्वाइन करें एंड इनसे तो इस वक्त अगर आप इस वक्त अगर आप Unacademy Subscription लेते हैं तो ये सारे बैचेस को भी डे वन से आप ज्वाइन करेंगे। तो अगर आप लेने का सोच रहे हैं तो अभी ले लें, वेट ना करें, इंतज़ार ना करें। इसके सिवा दोस्तों Unacademy Combat है, हर संडे होता है सुबह 11 बजे, तो तैयार रहें, KC10 code से एनरोल करें। स्कॉलरशिप है, 1 ईयर UPSC CSE plus Subscription है टॉप 3 रैंकर्स के लिए, फ्री रजिस्ट्रेशन है, तो KC10 code से जाएं, जाके जल्दी से एनरोल हो जाएं। चलिए तो दोस्तों इसका स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास है, सबसे पहला टॉपिक है Mangrove Ecosystem. तो मैनग्रोव्स अगर आप देखें तो ये कैसे फॉरेस्ट है? एवरग्रीन फॉरेस्ट। एवरग्रीन फॉरेस्ट होने का क्या मतलब? मतलब हुआ कि दोस्तों इसके पत्ते नहीं गिरते। तो ये कैसी फॉरेस्ट है? सबसे पहले evergreen forest. Number 2, that grow in, कहाँ ग्रो करते हैं ये बिना पत्ते गिरने वाले फॉरेस्ट, एवरग्रीन फॉरेस्ट? तो sheltered low lying coast, estuaries, mud flats, tidal creeks, backwaters, marshes and lagoons of tropical and sub tropical region. तो ये अगर आप देखें तो समुद्री इलाकों में, समुद्र से जुड़े हुए जो इलाके हैं वहां पे आप देखोगे मैनग्रोव्स ग्रो करते हैं। कोस्ट में, जहाँ पे नदी समुद्र से मिल रही है, उन एस्चुरीज में, वैसे ही आप देखो तो जहां बैक वाटर्स हैं, टाइडल क्रीक्स हैं, उन इलाकों में आपको मैंग्रोव ग्रो करते हुए दिखेंगे। लेकिन याद रखिएगा ये ग्रो करते हैं tropical and sub tropical region में। आप टेम्परेट रीजन, पोलर रीजन में जाओगे तो आपको मैंग्रोव फॉरेस्ट नहीं दिखेंगे। यानी अगर ये पृथ्वी है तो मैंग्रोव फॉरेस्ट इतने ही इलाके में आपको दिखेंगे, तो ये आपको याद रखना है। और ये हाई टाइड लेवल के नीचे वाले लेवल पे आपको उगते हुए दिखेंगे। मतलब कि अगर ये समुद्र का लेवल है कुछ इस प्रकार से, यदि कोस्ट हमारी ऐसे है, इस कोस्ट में मान लीजिए, इस कोस्ट में मान लीजिए ये, तो आप अगर देखोगे ये समुद्र वाला इलाका है, ये हाई टाइड लेवल है, ये लो टाइड लेवल है। तो मैंग्रोव्स आप देखोगे ना तो यूजुअली कुछ इतने ही इलाके में ग्रो करते हुए आपको दिखेंगे। तो यही आपको याद रखना है, यही कहना चाह रहे हैं। Usually they grow between high tide and low tide level, जहां तक समुद्र आती है। तो अगर आप देखें तो इनकी जो बेस्ट लोकेशन होती है मैंग्रोव्स के ग्रो होने की, वो है जहां पे नदियां क्या करें, बहुत सारी मिट्टी लाए, सिल्ट लेके नदियां आया करें। और वो अगर आप देखोगे तो नदियां अगर सिल्ट ला रही है, मिट्टी ला रही है, तो मैंग्रोव को पकड़ने के लिए ज़मीन भी मिलती है, फ्रेश वाटर भी होता है, समुद्र का पानी भी होता है। इस प्रकार से मिक्स होकर मैंग्रोव के लिए आइडियल कंडीशंस बनते हैं। इसके सिवा मैंने आपको कहा मैंग्रोव्स होने के लिए tropical and sub tropical region होना बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए कहा दोस्तों क्योंकि मैंग्रोव को चाहिए हाई सोलर रेडिएशन। क्यों? क्योंकि वो कैसे पानी में रह रहा है, हाई सैलिनिटी वाले पानी में। तो वो अगर आप देखोगे तो ब्रैकिश टू सेलाइन वाटर में रहता है, 5 से 35 पार्ट्स पर थाउजेंड तक उस पानी की सैलिनिटी होती है। अगर आपको याद है एक्वेटिक इकोसिस्टम जब हमने पढ़ा था, तो हाई सोलर रेडिएशन इसलिए चाहिए क्योंकि ये मैंग्रोव क्या करते हैं, इनके जो पत्ते हैं, ये पत्ते इवेपोट्रांसपीरेशन कराते हैं। ढेर सारा पानी है तो कंटिन्यूअसली पत्ती इवेपोट्रांसपीरेशन करा रहे हैं। इस इवेपोट्रांसपीरेशन के दौरान कहां से इवेपोट्रांसपीरेशन होता है, इनके पत्तों से होता है। तो इस दौरान पत्ते क्या करते हैं, जो सॉल्ट है और जो पानी है उसको फिल्टर कर देते हैं। सॉल्ट को फिल्टर करके सिर्फ पानी इस्तेमाल कर लेते हैं, और सॉल्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे क्रिस्टल्स के रूप में जमा होता हुआ आपको दिख जाएगा इन पत्तों पे। तो हाई सोलर रेडिएशन चाहिए क्योंकि ये सलाइन वाटर को फिल्टर करते हैं। तो most of the time mangroves किसके थ्रू नमक को फिल्टर आउट करते हैं, तो most of the time filter out करते हैं अगर नमक को, तो वो पत्तों के माध्यम से करते हैं। कुछ मैनग्रोव्स होते हैं जिनके रूट्स में ही खासियत होती है और वो खींचते ही रूट से, वो खींचते ही जो पानी है उसी वक्त नमकीन पानी को फिल्टर करके मीठा पानी बना के इस्तेमाल कर लेते हैं। तो अगर आप बॉम्बे साइड गए हैं तो बॉम्बे में आप अक्सर अगर नवी मुंबई जा रहे हो तो आप क्या करोगे, बहुत सारे क्रीक पार करते हो, एक क्रीक पार करते हो और उस दौरान आप देखोगे नीचे ढेर सारे मैंग्रोव्स हैं और उन मैंग्रोव्स में आप देखोगे पत्ते चमक रहे हैं। तो चमक क्यों रहे हैं? क्योंकि सॉल्ट के क्रिस्टल्स उनके पत्तों में जमा हुआ आपको लगे हुए दिखेंगे, जो कि जिस वजह से वो चमकते हुए भी दिखते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ आ रहा है। जल्दी से एक बार मैं देख लेता हूँ। Good morning Vikash, good morning Rishabh, आप सभी का दिन मंगलमय हो, ऐसी मेरी शुभकामनाएं रहेंगी। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, अगर हम देखें तो Mangrove Ecosystem में जो पेड़ पौधे हैं इनके यूनिक एडेप्टेशंस क्या हैं। तो सबसे पहले मैंग्रोव कैसे ट्रीज हैं? सॉल्ट टॉलरेंट ट्रीज, क्योंकि ये नमकीन पानी में रह रहे हैं, है ना। तो उस नमकीन पानी में जीना है तो नमक से दोस्ती करनी पड़ेगी। तो क्या कहेंगे? हेलोफाइट्स, सॉल्ट लविंग, हेलाइन यानी नमक, फाइट यानी लविंग, तो ये क्या है? हेलोफाइट्स हैं। तो ये वाटर लॉस के माध्यम से नमक को फिल्टर आउट करते हैं। तो जो इनके पत्ते होते हैं उनमें क्या होता है? सॉल्ट सेक्रीटिंग ग्लैंड्स होते हैं, जिसके माध्यम से वो नमक को फिल्टर आउट करते रहते हैं। कुछ मैंग्रोव्स क्या करते हैं, जड़ में ही उनमें, उनके जड़ में ही वो नमकीन पानी खींचते ही नहीं है, और इस दौरान क्या होता है, नमकीन पानी खींचते हैं और जड़ से ही फिल्टर आउट कर देते हैं और सॉल्ट का एब्जॉर्प्शन ही ब्लॉक हो जाता है जड़ में ही। इसके सिवा आप देखें तो इनका रूट सिस्टम बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है। तो ये देखिए, ये दो प्रकार के मैंग्रोव के आपको रूट्स दिखेंगे, ये दो फोटोज देखिए। तो अगर आप देखें, एक एविसेनिया जो मैंग्रोव का प्रकार है, उनमें अगर आप देखें तो उनमें होता है न्यूमेटोफोर्स। तो न्यूमेटोफोर्स ये आपको जानना बहुत जरूरी है। तो एविसेनिया स्पीशीज में आप देखोगे न्यूमेटोफोर्स हैं, ये देख रहे हैं आप, I hope आपको दिख रहा होगा क्लियर क्लियर। तो अगर आप देखें तो इस पेड़ में जो जड़ हैं वो आप देखेंगे कैसे पानी से उभर के आ रहे हैं। तो क्यों आते हैं? क्योंकि आप अगर देखो तो इनके जड़ से भी रेस्पिरेशन होती है, जड़ में भी रेस्पिरेशन होती है, लेकिन अगर जड़ पानी के नीचे रहेगा तो वो कैसे रेस्पिरेशन करेगा? तो इसीलिए वो क्या करता है पेड़, तो वो पेड़ इस प्रकार से, पेड़ इस प्रकार से अपने जड़ को जमीन पानी से ऊपर निकाल देता है। तो इस दौरान क्या हो जाता है, ये न्यूमेटोफोर्स के माध्यम से ये आप देखोगे तो रेस्पिरेशन कर लेगा। तो anaerobic conditions, water logged condition, जहां ऑक्सीजन की कमी है वहां भी ये जी जाएगा बिना दिक्कत के। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों राइजोफोरा स्पीशीज। तो राइजोफोरा स्पीशीज अगर आप देखो तो इसकी बात हो रही है, ये वहां से जो आप यहां पर देख रहे हैं। तो राइजोफोरा स्पीशीज अगर देखें तो इसमें स्टिल्ट रूट्स होते हैं। ये जो रूट सिस्टम है ना, यहां पर आप देख रहे हो, ये स्टिल्ट रूट्स हैं। अब देखिए है क्या ना कि मैंग्रोव कैसे इलाकों में रह रहा है, तो जहां पे कंटिन्यूअसली समुद्र की लहरें आ रही हैं, वेव्स आ रही हैं, तो ये वेव्स क्या करती होंगी, तो वेव्स जाहिर सी बात है मिट्टी काटती भी होंगी आते टाइम, और जब बैक वॉश आता है समुद्र का, ओशनोग्राफी में आपको अगर आपने पढ़ा है तो मैंने प-, आपने पढ़ा है तो आपको याद होगा, एक समुद्र का क्या होता है, जब वेव आती है तो एक बैक वॉश भी आता है, तो बैक वॉश क्या करता है, वापस मिट्टी बहा के ले जाता है। तो जब वो मिट्टी वापस बहा के ले जा रहा है तो उस दौरान भी काटेगा मिट्टी। तो जाहिर सी बात है अगर कोई पेड़ है तो उसके नीचे की मिट्टी अगर कटती रहेगी तो पेड़ कुछ दिन में क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। तो इसलिए इन पेड़ों में क्या होता है, कॉम्प्लेक्स रूट सिस्टम होता है, जिसके माध्यम से वो क्या करते हैं कि भाई ये जो पेड़ है इसको मल्टीपल सपोर्ट मिलता है अलग अलग रूट्स से। तो ऐसे रूट्स को क्या कहते हैं, स्टिल्ट रूट्स। पर्पस क्या है, जो वेव इरोजन हो रही है उससे प्रोटेक्शन देना नंबर वन। नंबर टू, पानी बार बार हाई टाइड में ऊपर होती है, लो टाइड में नीचे जाती है, तो पेड़ को तो भैया रूट्स को भी रेस्पिरेशन करना है, तो ऐसे पेड़ क्या होंगे, इसको हाइट भी गेन हो जाएगी, तो पानी के लेवल से भी थोड़ा ऊपर हो सकता है, तो ज्यादा पार्ट ऊपर होगी, तो इस दौरान क्या करेगा ये हाइट भी गेन कर लेगा, तो रेस्पिरेशन भी कम कर पाएगा। इसके सिवा इसके जो ये रूट्स है ना, ये जाली की तरह फैले हुए होते हैं, तो इस दौरान जब मिट्टी वेव्स आ रही है, मिट्टी लेके आ रही है, तो वो रूट्स क्या करेंगे, उनसे टकराएगी, फिल्टर आउट करेगी, मिट्टी वहीं पर सेटल कर जाएगी। बैक वॉश कर रही है, पीछे से मिट्टी लेके आ रही है, वापस उस जाली वाले रूट सिस्टम से जब गुजरेगी तो उससे टकराएगी और नीचे सेटल कर जाएगी। तो इस दौरान मैंग्रोव क्या करता है, कोस्टल रीजन्स को स्टेबलाइज करता है, इरोजन से बचाता है, मरीन इरोजन से बचाता है। इसके सिवा एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत इंपॉर्टेंट अगर आप देखोगे मैंग्रोव्स में जो स्पेशलाइजेशन है वो अगर आप देखो वो है वीवीपैरिटी। तो याद रखिएगा वीवीपैरिटी क्या होती है, ये मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है। ये मोड ऑफ रिप्रोडक्शन ऐसा है जिसमें सीड्स, सीड्स अगर आप देखो यूजुअली क्या होता है, आपने आम का पेड़ देखा है, आम का बीज होता है, आम खाया, अंदर से बीज निकला, बीज क्या किया मिट्टी में डाला, पेड़ निकला। लेकिन विविपैरिटी में क्या होता है कि जो सीड्स हैं, जो बीज है, वो पहले ही अंकुरित हो जाती है, जर्मिनेट कर जाती है पेड़ में ही, और जब उसके जड़ वड़ हल्के से निकल जाते हैं तब जाके वो पेड़ से नीचे गिरती है और यहां पे छोटा छोटा मैंग्रोव उगना शुरू हो जाएगा। तो इस मोड ऑफ रिप्रोडक्शन को क्या कहते हैं, विविपैरिटी। यानी सीड्स क्या करते हैं, पहले ही जर्मिनेट हो जाते हैं और उसके बाद ऊपर की ओर पेड़ बन के उगते हैं। चलिए, तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट यूनिक एडेप्टेशंस जो आपको मैंग्रोव्स के जानने हैं। तो Environment, साइंस एंड टेक दोनों के हिसाब से मैंने कवर कर दिया है, एनसीईआरटी वगैरह। चलिए तो नेक्स्ट आता है मैनग्रोव इकोसिस्टम इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो सबसे पहले अगर आप देखें तो इनमें जो न्यूमेटोफोर्स हैं, जो न्यूमेटोफोर्स हैं आप अगर देखें स्पेशली ये सब यहाँ पे आपने देखा न्यूमेटोफोर्स। न्यूमेटोफोर्स क्या करते हैं, जब पानी वेव एक्शन आ रही है या फिर स्टिल्ट रूट्स भी हैं उनके, जो वेव एक्शन आ रही है, समुद्र की लहरें आ रही हैं, उस समुद्र की लहरों को क्या करेगी ये, उस वाटर फ्लो को इंपीड करेगी, मतलब रोकेगी, स्लो डाउन करेगी। और इस दौरान क्या करेगी, जैसा मैंने बताया था, मिट्टी वहां पे सेटल करवा देगी, जमा करवा देगी। तो इस दौरान जो कोस्टल इलाके हैं वो क्या हो जाएंगे, स्टेबलाइज हो जाएंगे। आप देखिए ना कोस्टल इलाकों में स्पेशली आज के कंटेक्स्ट में जब क्लाइमेट चेंज हो रही है तो क्या हो रहा है, सी लेवल राइज हो रहा है। इस दौरान सी लेवल राइज के दौरान क्या हो रहा है, बहुत तेजी से कोस्टल इलाके excessive coastal erosion, marine erosion face कर रहे हैं। तो समुद्र क्या कर रही है, वेव आती है, मिट्टी काट काट के बहा बहा के ले जा रही है। तो इस दौरान मैनग्रोव क्या करते हैं, अगर आप मैनग्रोव लगा के रखेंगे तो मिट्टी के लिए, समुद्र के लिए मिट्टी काटना इतना आसान नहीं होगा। तो समुद्र, तो कोस्टल इलाके क्या होंगे, उनकी मिट्टी बची रहेगी, तो उसी को कहेंगे स्टेबलाइज हो जाएंगे कोस्टल शोर्स। नेक्स्ट अगर आप देखें तो अगर आप कोई मैनग्रोव इकोसिस्टम में गए हैं तो वो बहुत बढ़िया ब्रीडिंग ग्राउंड होते हैं फिशेज के लिए। तो इस दौरान आप देखोगे ना तो मैनग्रोव इकोसिस्टम जो है यहाँ पे, ये आपको जब मैंने एक्वेटिक इकोसिस्टम्स पढ़ाया था तो बताया था कि जो एक आप देखोगे तो जो अंडर वाटर रूट्स है उससे अटैच्ड भी प्लांट्स हो सकते हैं, एनिमल्स रहते हैं, उसमें बैक्टीरिया होते हैं, एल्गी होते हैं, तो अलग-अलग प्रकार के स्पीशीज रहते हैं। तो कुछ वैसे ही मैनग्रोव्स क्या करते हैं, एक breeding ground, breeding ground for fishes का काम करते हैं। तो फिशेज एसेंशियली इन इलाकों में आते हैं, तो यहाँ पे रिप्रोडक्शन के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें क्या होता है कि अंडे वगैरह डालते हैं तो उनके अंडे रहते हैं इसमें, तो वहाँ पे ग्रो करते हैं। इसके सिवा हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि क्या है मैनग्रोव इलाके हैं, मिट्टी कैसी है वहाँ पे, ऑर्गेनिक मैटर रिच होती जा रही है, पत्ते गिर रहे हैं, डिकम्पोज नहीं हो रहे, एनारोबिक कंडीशन है, तो पीटी मिट्टी हो रही है, पीटी लेयर है, पीट का बना हुआ है, ऑर्गेनिक मैटर में रिच है। तो उसमें आप अगर देखोगे साथ साथ कंटिन्यूअसली जो न्यूट्रिएंट सप्लाई है बहुत ज्यादा है इन इलाकों में, तो इस वजह से प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या है इन इलाकों की, बहुत हाई प्रोडक्टिविटी है इन इकोसिस्टम्स की। हाई प्रोडक्टिविटी होने की वजह से आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आप दिखाऊं मैं आपको तो ये है मैनग्रोव्स की प्रोडक्टिविटी, थर्ड हाईएस्ट आप देख सकते हो कंपेयर्ड टू और coral reefs, tropical rain forest, और फिर आती है मैनग्रोव्स की प्रोडक्टिविटी। तो इतनी हाई प्रोडक्टिविटी है, तो इस वजह से अगर हाई प्रोडक्टिविटी है तो क्या होता होगा, मल्टीपल इकोलॉजिकल निशेस होंगे, तो स्पेशलाइज्ड स्पीशीज होते होंगे, तो मल्टी बहुत ही हाई, अगर मल्टीपल इकोलॉजिकल निशेस हैं मतलब डाइवर्सिटी ऑफ द इकोसिस्टम क्या है, बहुत हाई है। तो इस वजह से Mangrove Ecosystem देखें तो मल्टीपल स्पेशलाइज्ड स्पीशीज हैं जो कि अपने अपने इकोलॉजिकल निश पे ऑपरेट करते हैं, इस वजह से हाई डाइवर्सिटी है। स्पेशली फिशेज के लिए ब्रीडिंग ग्राउंड का रोल प्ले करते हैं। इसके सिवा mangrove numerous type of flora, fauna, avifauna यानी चिड़िया, वाइल्ड लाइफ को भी सपोर्ट करती है एंड Environment प्रोवाइड करती है उन सभी को ब्रीडिंग के लिए, स्पॉनिंग के लिए। जानवर ब्रीड करते हैं, मछलियां स्पॉन करती हैं, अंडे देती हैं, उगती हैं जहां से, और कई प्रकार की फिशेज यहाँ पर पाई जाती हैं। इसके सिवा आप अगर देखें तो मैंग्रोव क्या करती है, तो जो फ्लड्स आ रहे होते हैं उस दौरान स्पेशली आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, टाइड्स, हाई टाइड के दौरान फ्लड भी आते हैं। तो उस दौरान क्या होता है, कोई भी मैंग्रोव क्या करेगी तो उस पानी को इंपीड करती है, तो वो फ्लड की सिवियरिटी को लो करती है। तो मानसून के दौरान हाई टाइड और फ्लड जब मिक्स हो जाते हैं तो उसमें जो कोस्टल लोलैंड्स हैं उसको डूबने से बचाती है। और साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंग्रोव्स हैं, आप अगर देखें तो अंडमान निकोबार में मैंग्रोव्स ने कई इलाकों को क्या किया, जब सुनामी आई थी तो उस सुनामी में ऊंची ऊंची लहरें जब पानी की आ रही थी तो मैंग्रोव क्या की, फर्स्ट वॉल ऑफ डिफेंस का काम करती हैं। तो सबसे पहले उस ऊंची लहरों के सामने खड़ी हो जाती हैं। तो वो जो सुनामी आती है सबसे पहले उस मैंग्रोव जंगल से टकराती है, जंगल से टकरा के क्या हो जाती है, स्लो डाउन एनर्जी उसकी आधी निकल जाती है, मैंग्रोव्स में ही उड़ जाती है। उसके बाद जब वो शहरों तक या पीछे गांव है वहां तक पानी की लहरें आती हैं तब तक उसकी एनर्जी काफी कम हो जाती है, तो सुनामी से बचाती है। वैसे ही साइक्लोन के दौरान, तो जब साइक्लोन लैंडफॉल करता है यानी कोस्ट में जमीन को हिट करता है, उस दौरान भी आप देखोगे तो क्या होता है, सबसे पहले साइक्लोन की जो एनर्जी है किस पे लगती है, तो mangrove first wall of defence का काम करते हैं कोस्ट में, उसके पीछे गांव बसे हुए हैं, तो साइक्लोन आती है। तो इस प्रकार से सबसे पहले साइक्लोन की एनर्जी इस जंगल के द्वारा एब्जॉर्ब कर जाती है, तो शॉक एब्जॉर्बर का काम करते हैं। और पीछे जब गांव है तो यहां तक इंपैक्ट आते आते हवा का थोड़ा कम हो जाता है, एनर्जी लॉस हो चुकी होती है। तो इस प्रकार से ये natural hazards like tsunami, hurricane, floods से क्या करते हैं, हमें प्रोटेक्ट करते हैं। इसके सिवा देखिए जहां इंपॉर्टेंस हुआ आपको क्या याद करना है, जितना भी इकोसिस्टम का मैंने बताया था आपको एक रामबाण इलाज, क्या करोगे, provisioning services, regulating services, cultural services, support services. तो अगला प्रोविजनिंग सर्विसेज क्या करेगी मैनग्रोव, क्या प्रोवाइड करेगी, wood, firewood, medicinal plants, edible plants. तो जो सुंदरबन मैनग्रोव्स हैं वो काफी टाइम से, रादर बहुत सालों से शिप्स बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं शिपिंग इंडस्ट्री के द्वारा। सुंदरी, जो सुंदरबन के पेड़ हैं उनका नाम है, जो जंगल है, जो स्पीशीज ऑफ मैनग्रोव्स हैं उनका नाम है सुंदरी। तो सुंदरी मैनग्रोव्स की जो लकड़ियां हैं वो इस्तेमाल की जाती हैं किसके लिए? शिप बनाने के लिए। नेक्स्ट देखें तो जाहिर सी बात है शिप इंडस्ट्री है तो लोकल एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड करेगी। ठीक है, रविंद्र बिश्नोई, देखिए इंग्लिश में कंटेंट तो जाहिर सी बात है, पर कोशिश रहेगी आपको हिंदी में भी सब कुछ समझ आ जाए। मेरा मानना है यूपीएससी सिविल सर्विस के लिए आपको चीज़ें रटनी नहीं है, आपको ये समझनी है। अगर आप समझ लेते हैं तो आपका काम हो जाता है, फिर आप किसी भी कंटेंट से अपने बुक से आप पढ़ सकते हो। लेकिन एक बार समझ लिए इसको तो चीज़ें याद हो जाएंगी। बस विजुअलाइज कीजिए, पिक्चराइज कीजिए, चीज़ें जो पढ़ रहे हैं विजुअलाइज करते चलिए, आपको याद होता जाएगा। चलिए अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडिया में कौन कौन से मैनग्रोव्स हैं। तो ये आपको जो फोटो है देख लीजिए, major Sundarban mangroves, Mahanadi mangroves, Krishna Godavari mangroves, Andaman Nicobar island, Kaveri में, गोवा में, रत्नागिरी में और गुजरात में। अब सिर्फ इतना याद रखने से नहीं होगा, आपको मैं कुछ कुछ बता रहा हूं वो सब याद करते चलिए। सुंदरबन याद कीजिए, वेस्ट बंगाल का आपको मालूम ही होगा। ओडिशा का भितरकनिका याद रखना है, सुवर्ण रेखा याद रखना है, महानदी मैनग्रोव्स याद रखने हैं। फिर आंध्र प्रदेश में और चिल्का ओडिशा का याद रखिएगा ही, आपको याद ही होगा वो। नेक्स्ट आंध्र प्रदेश में कोरिंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखते जाइए, नोट डाउन कीजिए। तो जल्दी से नोट डाउन कीजिए कॉपी में, आपको ऐसे नोट्स मिल जाएंगे। तो सुंदरबन वेस्ट बंगाल में, ओडिशा में भितरकनिका, महानदी, सुवर्ण रेखा और चिल्का, आंध्र प्रदेश का कोरिंगा और कृष्णा गोदावरी, तो दोनों के दोनों याद रखिए, कृष्णा मैनग्रोव्स और ईस्ट गोदावरी मैनग्रोव्स। तमिलनाडु का पीचावरम बहुत इंपॉर्टेंट है, पीचावरम जरूर याद रखिएगा और पुलिकट भी याद रखिए। इसके बाद आप अंडमान निकोबार में बहुत फेमस है, इसमें नहीं दिया है, मैं आपको लिख के बता रहा हूं, बाराटांग याद रखिएगा, बाराटांग मैनग्रोव के लिए बहुत फेमस है। बाराटांग मैनग्रोव, बाराटांग और किसके लिए फेमस है? तो बाराटांग में अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको मड वॉल्केनोज भी मिलते हैं। इंडिया में एकमात्र जगह है जहां पे मड वॉल्केनोज पाए जाते हैं। कहां पे? बाराटांग में। इसके सिवा केरला में आपको वेमनाद में है, याद रखिए वेमनाद लेक है, उसमें मैनग्रोव्स पाए जाते हैं। कर्नाटका में आपको याद रखना है कारवार में, और गोवा का तो गोवा है, आपको मालूम ही है गोवा है ही कितना बड़ा, तो महाराष्ट्र में रत्नागिरी मैनग्रोव्स याद रखिएगा। इसके सिवा इसके सिवा जो बॉम्बे वाला रीजन है तो मुंबई में है, साथ साथ विक्रोली में है, तो ये सब आपको मालूम होना चाहिए। इसके सिवा गुजरात में, गुजरात में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गल्फ ऑफ कच्छ में है, गल्फ ऑफ खंबात में है। इसके सिवा आप देखोगे तो डूमस, ये जो सूरत वाला इलाका है वहां पर भी आपको डूमस में भी दिखेगा। तो गल्फ ऑफ कच्छ में है, गल्फ ऑफ खंबात में है, डूमस में है, तो यहाँ पर बहुत मेजर मैनग्रोव्स हैं। इसके सिवा आपको फिर से मैं बताता हूँ तो सुंदरबन बता दिया, लार्जेस्ट है single block of tidal mangrove दुनिया में, इससे ज़्यादा, इससे बड़े मैनग्रोव ब्लॉक आपको और कहीं नहीं दिखेंगे। इसके सिवा आप देखें तो भितरकनिका ओडिशा में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में second largest block of mangroves हैं और इसमें हाई डाइवर्सिटी है मैनग्रोव्स की, अलग अलग प्रकार की मैनग्रोव्स दिखेंगी। इसके सिवा आप देखें तो जो पीचावरम और वेदरनियम, तो पीचावरम और वेदरनियम में आप जो मैनग्रोव्स देखोगे उनकी प्रॉब्लम क्या है कि वो थोड़े से डिग्रेडेड हैं। तो कहाँ पे हैं? पीचावरम तमिलनाडु और वेदरनियम सॉल्ट सत्याग्रह सुना होगा तमिलनाडु। तो यहाँ पे जो मैनग्रोव्स हैं वो क्या है? डिग्रेडेड हैं, क्योंकि वहां पे काफी ज्यादा एक्वाकल्चर किया जाता है, श्रिम्प फार्मिंग, प्रॉन्स जिसको कहते हैं उनकी फार्मिंग भी की जाती है, सॉल्ट बनाया जाता है, वेदरनियम सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था, तो उनके बनाने के लिए क्या कर दिया गया है, नेचुरल इकोसिस्टम मैनग्रोव्स को काट दिया गया है इस दौरान, तो डिग्रेड हो गए हैं। इसके सिवा केरला में आप देखेंगे तो मैनग्रोव्स क्या हैं, बहुत लिमिटेड हैं, ज्यादा नहीं है केरला में मैनग्रोव्स। एंड फाइनली आपको जो याद रखना है, गल्फ ऑफ कच्छ में ही कोरी क्रीक है, तो यहाँ पे कोरी क्रीक भी है, तो इस रीजन में भी मैनग्रोव्स पाए जाते हैं। तो यहाँ के जो मैनग्रोव्स हैं वो छोटे-छोटे हाइट के होते हैं, यानी कैसे कहते हैं इनको, स्क्रबी टाइप ऑफ मैनग्रोव्स। तो इनकी जो ग्रोथ होती है बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ज़्यादा हाइट अटेन नहीं करते। सुंदरी मैनग्रोव्स आप देखेंगे, सुंदरी स्पीशीज अगर आप देखोगे ऊंचे ऊंचे होते हैं, लेकिन gulf of Kutch and Kori creek वाले जो मैनग्रोव्स हैं स्क्रबी होते हैं, स्क्रब लैंड, छोटे छोटे हाइट के आपको दिखेंगे, ज़्यादा हाइट के मैनग्रोव्स नहीं है। और ग्रोथ स्टंटेड है, यानी ज़्यादा ऊंचे नहीं है, और पैचेस में होते हैं, कंटिन्यूअस नहीं है, डिसकंटिन्यूअस पैचेस में है, और कच्छ के सॉफ्ट क्लेई मड में होते हैं। इनको दिक्कत किससे हो रही है? Gulf of Kutch Kori creek को कौन खा लेते हैं? तो यहाँ पे खराई कैमल्स भी रहते हैं, जो आपको जानने हैं। खराई कैमल, ये क्या, खराई कैमल क्या करते हैं? ये समुद्री पानी में तैर सकते हैं, तो इसलिए फेमस हैं खराई कैमल। खराई यानी खारा, खारा पानी में रहने वाला कैमल है ये, समुद्र में तैरता भी है, स्विम भी करता है, और ये स्क्रबी टाइप ऑफ मैंग्रोव्स को खाता भी है।
तो दोस्तों इसके साथ आज की क्लास समाप्त होती है एंड आज यहीं तक करते हैं। Environment में बहुत अच्छी लगी सर, चलिए thank you so much. Hindi channel भी है, वहाँ आ सकते हो, ठीक है। चलिए तो इसके साथ दोस्तों आने वाले दिन में, आने वाले यानी कल आपके लिए environment and ecology में ही कोरल इकोसिस्टम करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, कोरल ब्लीचिंग टॉपिक कवर करेंगे। तो पर्पस है अगेन समझना, एक बार समझ गए तो हिंदी इंग्लिश माध्यम आपके लिए बाधा नहीं रहेगी। समझ लिए, I am pretty sure आप लोग हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा वाले समझ पा रहे हैं, क्लासेस दिमाग में जा रही हैं, विजुअलाइज हो रहा है, तो वही ज़रूरी है। बाकी कुछ आपसे यूपीएससी बचपन वाले सवाल नहीं पूछती कि इसका डेफिनेशन दो, इसका कुछ एग्जाम्पल्स दो, नहीं, सिर्फ वो नहीं पूछेगी, वो थोड़े एडवांस समझने वाले इंटर रिलेट करके टॉपिक्स बनाती है। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है आप पहले समझें और समझ के क्या करें, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, टेस्ट दें। तो Pathfinder Test Series है, आप देख सकते हैं, मंडे टू सैटरडे अलग अलग टॉपिक्स पर होती है। KC10 कोड से अनलॉक करें, बहुत एक्साइटिंग प्राइजेज हैं जैसा आप देख सकते हैं। तो Pathfinder Test Series जरूर ज्वाइन करें एंड ये क्लासेस पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तो जब भी Unacademy आए यूज दी कोड KC10, क्योंकि इससे सिर्फ 10% ऑफ नहीं है, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional तक कवर करती है। तो अगर आप प्लस Subscription भी लेते हैं एक साल या उससे अधिक की, तो भी आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी। बस Subscription लेके मुझे ज़रूर कॉल करें। Thank you so much for joining and have a great day. And कल वापस मिलेंगे इसी टाइम पे आगे की कहानी बढ़ाते हुए। Thank you so much.